तो चलिए आज बनाते हैं बाज़ार में मिलने वाली महंगी मिठाई और वो भी मिनटों में। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये मिठाई बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए मावा, और ये मावा मतलब कि खोया मैंने घर पे बनाया है। ये खोया मैंने कैसे बनाया है इस recipe की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ जाके आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे हमें चाहिए एक कटोरी मावा यानी कि खोया और एक कटोरी नारियल का बुरादा। तो दोनों का सेम मेज़रमेंट हम लेंगे और इसके अंदर मैं ऐड करूँगी ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मेरे पास है पिस्ता, तो इसको मैंने बारीक चॉप करके लिया है। तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच पिस्ता लिया है, दो चम्मच काजू और दो चम्मच बादाम। यहाँ पे आप अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स ले सकते हो और इन सबको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इस मिक्सचर से हम छोटे-छोटे लड्डू बना लेंगे। आपको जितने चाहिए उतने अब लड्डू बना सकते हो। मुझे यहाँ पे छः लड्डू चाहिए तो मैं यहाँ पे छः लड्डू बनाऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से सारे लड्डू हम बना देंगे। तो अब हमें चाहिए चॉकलेट। तो यहाँ पे मैंने तीन टाइप के चॉकलेट लिए हैं, डार्क, वाइट और मिल्क चॉकलेट। तो इन सब चॉकलेट को मैंने मेल्ट कर दिया है। तो ये देखिए सारे चॉकलेट्स को मैंने अच्छे से मेल्ट कर दिया है। मैंने ओवन में इसको मेल्ट किया है, आप डबल बॉयलर से भी इसको मेल्ट कर सकते हो। और अब हमें चाहिए एक मोल्ड। तो इस तरह का मोल्ड मेरे पास रखा हुआ था तो मैंने ये ले लिया। आपके पास कोई सा भी मोल्ड हो तो भी चलेगा, आप वो भी ले सकते हो। और अब इस मोल्ड के अंदर हम स्प्रेड करेंगे चॉकलेट। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है मिल्क चॉकलेट और इसको मोल्ड के अंदर अच्छे से स्प्रेड कर देना है। हम चॉकलेट की पतली लेयर लगाएंगे और उसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह मैंने सारे चॉकलेट्स को मोल्ड में स्प्रेड कर लिया है। और अब इसको फ्रिज में हम थोड़ी देर के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। तो पाँच से सात मिनट में अच्छे से सेट हो जाएगा। और अब हम ले लेंगे वो लड्डू जो हमने बनाए थे और एक एक लड्डू इसके अंदर हम रख देंगे और उसको चम्मच से अच्छे से प्रेस करके उसको दबा लेंगे ताकि अच्छे से अंदर से सेट हो जाए। और अब फिर से ऊपर से चॉकलेट की लेयर लगा देंगे और अब उसको टैप कर लेना है थोड़ा-थोड़ा। और अब उसको फिर से फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। पाँच से सात मिनट में अच्छे से सेट हो जाएगा। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये हमारी चॉकलेट अच्छे से सेट हो गई है ऊपर से भी। और अब इसको अनमोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए कितने इजीली निकल गया है और देखने में कितना मस्त लग रहा है। तो हम सारे चॉकलेट्स निकाल लेंगे। तो ये देखिए हमारी ये जो मिठाई हमने बनाई थी चॉकलेट वाली वो एकदम रेडी है। और इसकी साइड्स में जो एक्स्ट्रा चॉकलेट थी उसको हम चाकू से हटा देंगे ताकि देखने में एकदम परफेक्ट लगे। तो ये अब रेडी है और अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे वाइट चॉकलेट के ऊपर लगाया है पर्पल डस्ट, ये एडिबल डस्ट है। और अब ये जो मिल्क चॉकलेट है उसके ऊपर मैं लगाऊंगी कॉपर लीफ और ये भी एडिबल है। आपके पास जो भी डेकोरेशन का सामान हो आप उसके ऊपर लगा सकते हो और उसको अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो। और अब ये जो लास्ट वाला डार्क चॉकलेट था उसके ऊपर मैंने लगाई है थोड़ी सी मेल्टेड चॉकलेट। और अब इसके ऊपर मैं रख दूंगी हार्ट शेप की कैंडी।
तो ये देखिए हमारा ये जो डेकोरेशन है वो भी कंप्लीट हो चुका है और देखने में कितनी मस्त लग रही है। तो ये मिठाई आप मार्केट में लेने जाओगे तो बहुत ही महंगी मिलेगी, लेकिन घर पे इजीली आप बना सकते हो और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है और इजीली बन भी जाती है। ओके, तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। एंड ये recipe कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ओके, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।